the kerala story. दोबारा एक ऐसी कहानी हमें देखने के लिए मिली जो पूरे देश को झंझोड़ के रख देने वाली है। लिटरली दोनों तरफ से चीज़ों को बांट दिया जाएगा। कुछ इस फिल्म को पसंद करेंगे, कुछ इस फिल्म को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करने वाले हैं। तो देखो, अगर मैं बात करूँ the kerala story movie के बारे में, जिसमें हमें अदा शर्मा देखने के लिए मिली as a main lead female character में। हालांकि मैं बात करूँ तो इस फिल्म के अंदर हर एक कैरेक्टर मेन लीड में ही नज़र आ रहा है। लिटरली इस फिल्म की अगर मैं ड्यूरेशन की बात करूँ तो दो घंटा उन्नीस मिनट की ये मूवी है, जिसमें हमें अगर मैं बात करूँ तो टोटली ऑन पॉइंट हर चीज़ दिखाई जाती है। मतलब यह फिल्म भटक नहीं रही है कि इसको बताना क्या है, इसे क्लियर है कि इसे बताना क्या है, और ये स्टार्टिंग वाले पॉइंट से लास्ट वाले पॉइंट तक सिर्फ और सिर्फ वही बताती है। मतलब इधर उधर की फालतू की बातें बिल्कुल भी नहीं करती है। अब देखो, मैं बात करूँ इसकी छोटी मोटी स्टोरी के बारे में, तो स्टोरी कुछ ऐसी है कि केरला, पर्टिकुलर केरला के रीजन के आसपास जो वहाँ के शहर हैं, वहाँ पे लड़कियों का ब्रेन वॉश किया जा रहा है और उनको फिर आतंकवादी गतिविधियों में इन्वॉल्व किया जा रहा है। साथ साथ कन्वर्जन के ऊपर भी थोड़ा नज़र डाला गया है, साथ साथ लव जिहाद वाले मामले को भी उठाया गया और उसी के साथ साथ काफ़ी सारी जो पॉइंट्स है वो इस फिल्म के अंदर दिखाया गया है। अब देखो, मैं पूरी तरीके से डिटेल में बात नहीं करना चाहूँगा क्योंकि कुछ अलग पर्सपेक्टिव भी होते हैं लोगों की और कुछ मैं सच में तो स्पॉइलर भी नहीं देना चाहता हूँ। बट अगर मैं बात करूँ इस मूवी के बारे में कि क्या आपको ये मूवी देखना चाहिए, तो देखो, अगर मैं बात करूँ जिस तरह का मुद्दा इस फिल्म के अंदर उठाया गया है ना, मुझे लगता है कि इंडिया के हर एक इंसान को, इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड में जिस जिसको मौका मिलता है, मुझे लगता है उस इंसान को यह फिल्म देखनी चाहिए। अब इसमें ज़रूरी ये नहीं है कि केरला में ये चीज़ हुई है नहीं हुई है, बेसिकली तो यही कहा जा रहा है कि यह एक रियल मुद्दा है, ये एक रियल घटना है जो कि हुई है, ऐसा मानते हैं लोग। बट बहुत सारे लोग हैं जिनका मैंने अभी इंटरव्यूज देखा है, वो कहते हैं कि भैया ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ दंगा कराने के लिए लोग कर रहे हैं। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि अगर नहीं भी हुआ है तो कोई बात नहीं, यह फिल्म उनको आगाह करने के लिए तैयार है, मतलब उनको एक चेतावनी देने के लिए तैयार है कि अपने बहन बेटियों को किस तरह से सेव रखना है, किस तरह से लड़कियों को किसी के चक्कर में नहीं आना है, उनको अपने माइंड्स को इस्तेमाल, इस्तेमाल करना, अपने दिमाग से काम करना है और किसी की बहकावे में नहीं आना है। तो मुझे लगता है यह फिल्म कुछ भी गलत फैलाने के लिए नहीं बनी है और लिटरली अगर यह फिल्म किसी को सिखाती है तो मुझे लगता है कि पूरे इंडिया के लोगों को ये इस फिल्म को जाके देखना चाहिए। और ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, अब, अ, एस्पेक्ट की बात करूँ कि फिल्म के अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है, देखो पूरी तरीके से जिस तरह से इसमें एक्शन दिखाए गए हैं वो बहुत ज़्यादा ब्रूटल हैं, बहुत ज़्यादा आपको झंझोड़ के रख देंगे। इसकी कहानी जो है वो आपको रुला के रख देगी, आपके दिल को नम कर देगी। भैया ये जो मुद्दा है वो आपको गुस्सा दिलाएगा। तो मुझे लगता है यह फिल्म के अंदर ना हर एक वो चीज़ है जो एक इमोशनल फिल्म या फिर एक अच्छी क्रांतिकारी फिल्म बनने के लिए होती है। जिस तरह से कश्मीर फाइल आई, मैं उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा, उस तरह से मुझे लगता है यह फिल्म भी काफ़ी अच्छा कमाल मचाने वाली है और साथ साथ लोगों को पसंद आने वाली है। बट हाँ, कुछ लोग होंगे जो इसमें फालतू की बातें करेंगे, जो कि शायद इस मूवी को ना देखे उसके बाद। तो मैं कहूँगा कि भैया आप मूवी देख लीजिए और फिर उसके बाद जो बात करनी हो करिए, अपनी पर्सपेक्टिव उस अंदाज से रखिए। तो मुझे लगता है यह फिल्म जो है एक हार्ड हिटिंग फ़िल्म होने वाली है जो कि अच्छे कलेक्शंस भी करेगी और लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से चीज़ों को सिखाने के लिए भी यह फ़िल्म तैयार बैठी है। तो ओवरऑल मुझे लगता है इस फ़िल्म को आपको ज़रूर देखना चाहिए। पाँच में से मैं इस फ़िल्म को देना चाहूँगा फाइव थ्री पॉइंट फाइव स्टार। जहाँ छोटी मोटी थोड़ी सी गलतियाँ हैं उसको तो मैं बिल्कुल नज़रअंदाज कर दूँगा, क्योंकि जिस लेवल की ये फ़िल्म है ना भाई, किसी औकात नहीं है इस फ़िल्म को बनाने की। लिटरली जो इन्होंने बनाई है वो बहुत बड़ा कमाल है। और आगे भी उम्मीद करूँगा कि ऐसे जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं इंडिया के अंदर उस चीज़ को आगे लाया जाए और लोगों को सिखाया जाए कि उससे कैसा बचा जाए या फिर ये भी होता है इंडिया और दुनिया को बताया जाए। मुझे तो ये फ़िल्म काफ़ी पसंद आई और उम्मीद करता हूँ आप भी इस फ़िल्म को ज़रूर देखने जाने वाले हैं। दोस्तों, ये था रिव्यू। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नहीं भी पसंद आया होगा तो जो करना हो कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये फ़िल्म तो भाई चलने वाली है और धूम भी मचाने वाली है।